हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम डायमेंशनल फार्मूला के डायमेंशनल एनालिसिस की थर्ड एप्लीकेशंस को पढ़ेंगे। इसकी थर्ड एप्लीकेशन है conversion of one system of unit to another system of unit. एक पद्धति के मात्रकों को दूसरी पद्धति के मात्रकों में बदलना। फॉर एग्जांपल एसआई सिस्टम को सीजीएस सिस्टम में चेंज करना, सीजीएस सिस्टम को एमकेएस सिस्टम में चेंज करना, मीन्स एक सिस्टम से सेकंड में चेंज करना। मीटर को सेंटीमीटर में, किलोग्राम को ग्राम में, एज it is हम क्या करेंगे, एक सिस्टम को सेकंड सिस्टम में चेंज करेंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा, एक फार्मूला डिराइव करना होगा। तो उस फार्मूले को डिराइव करने के लिए हम सबसे फर्स्ट ये सपोज करते हैं कि एक फिजिकल क्वांटिटी है हमारे पास, कोई भी एक फिजिकल क्वांटिटी या भौतिक राशि ले ली, जिसका सबसे फर्स्ट हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, डायमेंशनल फार्मूला। डायमेंशन फार्मूला। तो हमने सपोज करा कि जो भी हमने फिजिकल क्वांटिटी ली है उसका डायमेंशनल फार्मूला कितना दिया हुआ है हमें, M L T, power A power B और पावर सी। यहाँ पर ए बी और सी द्रव्यमान मास, लंबाई लेंथ और समय टाइम के क्या है, विमा है, उनके क्या है, डायमेंशंस है। अब हमने ये तो सपोज कर लिया कि हमारे पास जो फिजिकल क्वांटिटी है जिसको हमें वन सिस्टम ऑफ यूनिट से सेकंड सिस्टम ऑफ यूनिट में चेंज करना है, उसका डायमेंशनल फार्मूला ये है। अब हम क्या करेंगे, उसका फर्स्ट जो फर्स्ट यूनिट है, हमने सपोज करा कि एक सिस्टम एसआई से हमें किस में चेंज करना है, एम के एस में, या एसआई से हमें सी जी एस में चेंज करना है। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट सिस्टम ऑफ यूनिट में एम एल टी की वैल्यू फाइंड करेंगे, फिर एज इट इज़ क्या करेंगे हम सेकंड सिस्टम ऑफ यूनिट में भी क्या करेंगे, एम एल टी की वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो हमने करा सबसे फर्स्ट सपोज करेंगे हम कि माना कि फर्स्ट सिस्टम ऑफ यूनिट में जो फंडामेंटल क्वांटिटी है, ये फंडामेंटल क्वांटिटीज़ की जो यूनिट है वो कितनी ले ली हमने, एम वन, एल वन और टी वन। मतलब एसआई सिस्टम में हमने एम एल टी के प्लेस पर क्या ले लिया, एम वन, एल वन और T one. As it is हम क्या करेंगे, second system of unit C G S, C G S में क्या करेंगे, इनकी वैल्यू को M two, M two, L two और टी टू को क्या करेंगे, सपोज करेंगे। अब कोई भी फिजिकल क्वांटिटी को डिनोट करने के लिए हमारे पास दो चीज़ें होनी चाहिए। हम उसको इस फॉर्म में डिनोट करते हैं, Q equals to N into U.
यहाँ पर एन क्या होती है? न्यूमेरिकल वैल्यू होती है और यू क्या होती है? यूनिट। तो इस फंडामेंटल यूनिट्स को हम क्या कर रहे हैं? उसके डायमेंशन के फॉर्मूले में, डायमेंशन फॉर्म में क्या कर रहे हैं? डिराइव कर रहे हैं। तो हम क्या लेंगे? Physical quantity Q equals to N, N आपकी क्या हो जाएगी? न्यूमेरिकल वैल्यू, और यू के प्लेस पर क्या ले रहे हैं हम? डायमेंशनल फार्मूला। तो हम फर्स्ट सिस्टम ऑफ यूनिट में जो न्यूमेरिकल वैल्यू सपोज करेंगे वो हमने सपोज कर ली एन वन, और सेकंड सिस्टम ऑफ यूनिट में जो हमने क्या करी, न्यूमेरिकल वैल्यू को सपोज करा वो कितनी हो गई? N to. तब first system of unit SI system of unit में जो हमारी फिजिकल क्वांटिटी होगी वो क्या हो जाएगी? Q equals to N one, N one क्या हो गई? न्यूमेरिकल वैल्यू, और डायमेंशनल फार्मूला क्या हो जाएगा? M, M one A, L one B और टी वन सी। ये न्यूमेरिकल वैल्यू हो गई और ये क्या हो गया? डायमेंशनल फार्मूला हो गया। As it is second system of unit में हम फिजिकल क्वांटिटी की वैल्यू फाइंड करते हैं तो वो क्या हो जाएगी? N two, M two A, L two B और टी टू सी। अब इन दोनों इक्वेशन में ये दोनों क्यू के इक्वल्स में है तो आपस में ही क्या हो जाएंगी? ये दोनों इक्वल हो जाएंगी। तो therefore N one M one A L one B T one C equal to N two M two A L two B और टी टू सी। अब यहाँ से अगर हम एन टू के वैल्यू फाइंड करते हैं तो एन टू इक्वल्स टू ये सारी वैल्यूज़ हमारी अपॉन में आ जाएगी, तो एन टू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा हमारे पास? N one M one upon M two A L one upon L two B and T one upon T two equals to C. इस समीकरण की सहायता से हम क्या कर सकते हैं, इसकी हेल्प से वन सिस्टम ऑफ यूनिट को क्या कर सकते हैं हम सेकंड सिस्टम ऑफ यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, दोनों सिस्टम ऑफ यूनिट में फ-, पहले फर्स्ट सिस्टम ऑफ यूनिट के लिए एम फाइंड करेंगे, सेकंड के लिए एज it is ये तीनों क्वांटिटी क्या कर लेंगे हम दोनों सिस्टम ऑफ यूनिट के लिए फाइंड कर लेंगे और फिर उसको क्या कर देंगे हम डिवाइड कर देंगे। ओके, अब इसको हम क्या करते हैं एक फॉर्मूले के थ्रू देखते हैं, एक फॉर्मूले को एक क्वेश्चन को इस पे बेस्ड सॉल्व करके देखते हैं। ओके।